अरे चाचा, किस बात की चिंता खाये जा रही है तुम्हें? क्या बताओं भई, लड़के की चिंता है, पढ़ाई में ठीक है, पर आगे मेडिकल कॉलिज पढ़ने कैसे भेजू, समझ में नहीं आ रहा हैं? क्यों चाचा, ऐसा क्या हो गया? पैसे कहां से आएंगे भाई? अरे, पर तुमने तो पिछले साल दसेकर में मक्का लगा है था, और रेट भी अच्छा मिला था, तो फिर कहां दिक्कत हो गई? हाँ भाई, सबको रेट अच्छा मिला था, पर मेरी तो फसल ही खराब हो गई थी, वो कौन सा था वो बड़े वाला कीडा? क्या वो, फॉल आर्मी वाउं की बात तो नहीं कर रहे हो? हाँ वही वही, फॉल आर्मी वाउंग अच्छा, तो ये बात है, चलो, मास्क पैनो, बताता हूँ फिर इसका हले बड़ा कीडा मेरे खेट में भी आया था, पर मेरे एक दोस्त है जो गया था शहर, एफमसी की फार्वर मिटिंग पे अरे वही कमपनी, जो पिछले 130 साल से फसल सन्रक्षन के नए-ने उत्पात बना रही है वो बता रहा था कि कुराजन, जो चक्केदार और गुलाबी तना छेदक पर बहुत काम्याब है वो फॉल आर्मी वम पे बहुत ही बढ़ियां से असर करता है असी मिली लीटर प्रती एकड बुआई के दस दिन में और फिर दोबारा असी मिली लीटर प्रती एकड पहले इस्प्रे के आठ से दस दिन के बाद फॉल आर्मी वम नजर भी नहीं आएगा अरे केंद्री ये कीट नाशक बोड ने मानेता दिये इसको अच्छा अरे मैंने खुद इस्तेमाल किया है तो फिर इस बार खरीव के टाइम पे डालू कुराजन हाँ चाचा बस कुराजन इस्तेमाल करो और फॉल आर्मी वम से छुट्टी पाओ हाँ जी तो आप जो मुझे देख रहे हैं याँ पे आप भी कुराजन डालिए और फॉल आर्मी वम से निश्चिन्थ हो जाईए और हाँ फसल के साथ खुद को भी बचाईए हाथ धोते रहिए और मास्क जरूर पहनिए